किशनगंज सदर अस्पताल के कोविड सेंटर में इलाजरत एक तीन माह के बच्चे के इलाज के दौरान कोविड से मौत हो गई, जिसके बाद अस्पताल कर्मियों के बीच हड़कंप मच गया। बच्ची की बहन भी कोरोना पॉजिटिव है। जानकारी के अनुसार तीन जून की शाम एम जी एम से रेफर कर गंभीर अवस्था में एक तीन माह की बच्ची को सदर हॉस्पिटल किशनगंज में भर्ती कराया गया था, जिसका ऑक्सीजन सेचुरेशन काफी कम था। अगले दिन उसकी तबीयत और बिगड़ गई और सदर हॉस्पिटल में बच्चों का एन आई सी यू या पी सी यू या नैनो नहीं होने की वजह से उसे हायर सेंटर रेफर कर दिया गया, लेकिन इसी दौरान शाम को बच्चे की मौत हो गई।
ये समाचार सही है। तीन तारीख की संध्या में एक बच्ची तीन साल थ्री मंथ्स जिसका एज था, तीन महीने की, वो एम जी एम से रेफ़र होकर आई थी हमारे यहाँ सदर अस्पताल आइसोलेशन में। उसका कोरोना पॉजिटिव रिपोर्ट था। बच्ची की जो है वो सांस लेने में उसको दिक्कत थी, फीवर था और कफ भी था उसको। सैचुरेशन ऑक्सीजन का अस्सी पचासी के आसपास था, तो हम लोग उसको इमीडिएट आइसोलेशन में भर्ती किए, ऑक्सीजन पर रही। हमारे नोडल जो डॉक्टर साहब हैं, डॉक्टर शाहनवाज हुसैन, वो भी उसको देखे। फिर रोस्टर में जो डॉक्टर लोग थे सब लोग काफ़ी, चूँकि पहला केस था बच्ची का, तो सभी लोग जो है काफ़ी तत्परता से देखभाल कर रहे थे। नेक्स्ट डे करीब दो बजे के आसपास उसका सैचुरेशन बहुत गिर गया इन स्पाइट ऑफ ऑक्सीजन और बाकी जो इमरजेंसी मेडिसिन जो दिया जाता है कोरोना पेशेंट को, उसके बावजूद भी सेवेंटी परसेंट पर आ गया। तो उसमें वो बच्ची के लिए अब वेंटिलेटर की पर इलाज के लिए रिकमेंडेशन होने लगा। हम लोग उस पर यही डिसीजन लिए कि यहाँ तो जैसे कि एन आई सी यू या पी आई सी यू, निकू या पीकू जो है वो अपने यहाँ यहाँ सदर में है नहीं, तो उसको जो है हम लोग रेफ़र किए, आ, लेकिन वो बच्ची बच नहीं पाई। शाम में पाँच बजे के आसपास जो है एम्बुलेंस वगैरह सब कुछ तैयार था। कंडीशन बहुत क्रिटिकल था उस बच्ची।